नमस्कार प्यारे बच्चों, गुड आफ्टरनून, welcome. दोस्तों आप सभी का स्वागत है आज के सेशन में। मैं sumit goyal आज के इस बेहतरीन सेशन में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, सीजीएल 2022 के रीजनिंग के कंप्लीट पेपर सेट का आपको यहां बच्चों डेली एक एक सेट के थ्रू डिटेल एनालिसिस करवाया जा रहा है। सीजीएल 2022 के बच्चों जितने भी एग्जाम हुए थे, हम प्रत्येक शिफ्ट का डिटेल्ड एनालिसिस आपको करवा रहे हैं। इससे बच्चों आपके आने वाले एग्जाम जो भी हैं, चाहे वो सीजीएल हो, चाहे वो chsl हो, चाहे वो सीपीओ हो, हर एक एग्जाम में दोस्तों रीजनिंग का स्कोर बूस्ट करने में आपको मदद मिलने वाली है। हर एक एग्जाम में आप रीजनिंग को बेहतर तरीके में परफॉर्म कर पाएंगे। तो प्यारे बच्चों, ये सेशन लगातार आपको डेली इसी प्रकार यूट्यूब पर मिल रहे हैं। लगातार बेटा इन सेशन को पढ़ते रहिए और आने वाले एग्जाम के लिए बच्चों अपनी सफलता को सिक्योर कीजिए। प्यारे बच्चों, Unacademy प्लेटफॉर्म पर भी स्पेशल क्लास, जिसे हम बोलते हैं फ्री लाइव क्लास, बच्चों ये एकदम फ्री क्लास होती है और 100% लाइव क्लास चलती है। इस क्लास में दोस्तों आप लोग प्रैक्टिस बैच हमारा ज्वाइन कर सकते हैं रोज सुबह 8 से लेकर 9 बजे, मॉर्निंग 8 टू 9 के टाइम पर बच्चों सुबह 8 से लेकर 9 बजे के टाइम पर आप एक प्रैक्टिस क्लास मैथ्स की पढ़ सकते हैं, जो आपके आने वाले एग्जाम में आपको मैथ्स का स्कोर बूस्ट करने में हेल्प करेगी। बच्चों गणित का स्कोर आपका बूस्ट करने में आपको हेल्प करेगी। कल सुबह 8 से 9 बजे आप मैथ्स का कंप्लीट पेपर सेट इस क्लास में बच्चों सॉल्व कर सकते हैं। तो ये दोनों सेशन बच्चों एक यूट्यूब पर एक स्पेशल आपको फ्री मिल रहे हैं। आने वाले हर एग्जाम में सफलता सिक्योर करने के लिए आप इन सेशन को लाइव ज्वाइन कर सकते हैं। प्यारे बच्चों, आज का पेपर शुरू करते हैं और आज के पेपर का सवाल नंबर 1 आप सबके समक्ष है। सवाल दोस्तों बहुत ही इजी, सवाल बहुत ही सिंपल। मैं जानता हूं आप सारे बच्चे इस सवाल का उत्तर कर सकते हैं। सवाल में आपको दिया गया दोस्तों ऑड वन आउट, और आप सब बच्चे ऑड वन आउट का मतलब जानते होंगे। हिंदी में इसे कहा जाता है विजातीय छांटना। बच्चों विजातीय का मतलब आपको एक्सप्लेन करना चाहूंगा, जाति से अलग। देखिए जाति से अलग का मतलब क्या है कि आपके सामने चार ये लेटर्स के क्लस्टर दिए हुए हैं, अल्फाबेटिकल सीक्वेंस आपको दी हुई है। करना क्या है इसमें, चार में से तीन बातें बच्चों एक जैसी हैं। देखो मैंने आपको सारे ऑप्शन सामने दे दिए हैं। अब आपको समझना यह है कि इन चार चीजों में से तीन चीजें एक जैसी हैं, तीन बातें एकदम सेम हैं और चौथा पॉइंट आपको इनमें से अलग करना है। तो डिफरेंस के आधार पर प्रायोरिटी होती है। जैसे 19 में से दो कम किया 17, 17 में से दो कम किया 15, सर ये माइनस दो दो का डिफरेंस चल रहा है। 25 में से दो कम करेंगे 23, 23 में से दो कम करेंगे 21, हाँ दो दो का डिफरेंस चल रहा है। 13 में से दो कम किया 11, 11 में से दो कम किया 9, बच्चों 7 में से दो कम किया 5 और 5 में से एक कम किया 4। सवाल का उत्तर बनेगा डी। डी का मतलब ये है कि आप इन क्वेश्चंस में जिस चीज को अलग कर रहे हो उसकी कोई विशेषता नहीं होती बेटा, लेकिन बाकी की तीन बातें, बाकी के तीन पॉइंट आपको बिल्कुल एक जैसे सेम तरह के मिलने चाहिए। सवाल बहुत इजी बनता है पेपर में। क्वेश्चन नंबर दो है बच्चों, इसका नाम है जी एम्बेडेड फिगर। एम्बेडेड फिगर का मतलब होता है बेटा ये छुपी आकृति खोजनी है। सवाल में आपके सामने ये एक आकृति दी गई है इस टाइप की, और यही आकृति सेम जिस भी ऑप्शन में दिख जाए वही आपके सवाल का उत्तर है। यानी एक प्रकार से मान लो ये आपका आई टेस्ट चल रहा है बेटा, आपके इस सवाल में आपको कोई गंभीर नियम नहीं लगाने हैं, आपको केवल इतनी सी बात बतानी है कि सेम आकृति कौन से ऑप्शन में आपको मिल रही है। देखिए अगर मैं ए ऑप्शन की बात करता हूं तो ये लाइन भी है, ये लाइन भी है और यहाँ ये ट्रायंगल भी बन रहा है, ये ट्रायंगल भी बन रहा है, बट बच्चा बीच की एक लाइन देखो मिसिंग है, तो ए इस सवाल का उत्तर हो नहीं सकता। आपको एग्जैक्ट अगर सेम फिगर चाहिए, देखो वो मिल रही है सी ऑप्शन में, बाकी के ऑप्शन में बेटा कमियां होंगी, बाकी के ऑप्शन आपको सटीक नहीं मिलेंगे। केवल एक ही ऐसा ऑप्शन होगा जिसमें आप 100% सेम इस आकृति को देख सकते हैं। तो दी गई जानकारी के अकॉर्डिंग सी आपके सवाल का उत्तर है। यहां बच्चों इन सवालों का फॉर्मूला नहीं होता है कोई, यहां इनको सॉल्व करने के लिए कोई डिटेल में आपके पास फॉर्मूला नहीं होता है, बस आप इन चीज़ों को देखेंगे और देखते ही आप इनके आकृतियों को मैच कर पाएंगे। सवाल नंबर तीन आप सबके सामने है बच्चों। कोडिंग डिकोडिंग का एक बहुत ही सिंपल सा बेसिक सा क्वेश्चन है, सब बच्चे फटाफट से ट्राई कर दीजिए इस सवाल का उत्तर क्या बनना चाहिए।
आप सबका आंसर आ गया होगा दोस्तों। क्वेश्चन में कहीं भी चिंता का विषय नहीं है, सवाल का लेवल बड़ा आसान है। देखिएगा, कई बच्चे इस प्रकार के सवाल को देखकर ये फील करते हैं कि सर ये सवाल तो हमें कॉमन कोडिंग का दिया गया, जबकि ये कॉमन कोडिंग का सवाल नहीं है। देखो कुछ चीज़ें आपको बताना चाहूँगा, जैसे आपको कोडिंग में दिया गया feel at home, feel at home का मतलब है four two four, feel at home का मतलब है फोर टू फोर। उसी प्रकार check the laundry, check the laundry, L A U N D R Y, code किया गया फाइव थ्री सेवन। तो प्यारे बच्चों देखो इनमें कुछ कॉमन नहीं है। अगर आप कुछ ऐसे कॉमन ट्राई करेंगे like open the door, open the door का भी कोड किया हुआ है चार तीन चार। तो अगर आप इनमें देखो बेटा कॉमन ट्राई करेंगे ना तो आपको कॉमन इनमें कुछ भी नहीं मिलेगा, लेकिन कोड आपको एक जैसा मिल रहा है। इसका मतलब बेटा हो सकता है ये नंबर ऑफ लेटर के आधार पर कोड दे देते हैं। नंबर ऑफ लेटर का मतलब अक्षरों की संख्या, अक्षरों की संख्या के आधार पर आपको कोड दिया गया। लाइक बच्चों देखो फील्ड में कितने अक्षर हैं, चार, आपने स्टार्टिंग का कोड चार कर दिया। एट में दो अक्षर हैं और होम में चार अक्षर हैं, तो नंबर ऑफ लेटर को काउंट करके उन्हीं को एज ए कोड बनाकर लिख दिया। जैसे चेक में देखो बेटा पांच अक्षर हैं, दा में तीन अक्षर हैं, लॉन्ड्री में सात अक्षर हैं, तो इसी चीज को आपने पांच तीन सात लिख दिया। ओपन में चार अक्षर हैं, दा में तीन अक्षर हैं, डोर में चार अक्षर हैं, इसको आपने चार तीन चार लिख दिया। नंबर ऑफ लेटर को आपने लिख दिया काउंट करके। और इसी प्रकार मैंने आपसे पूछा है the kite is flight, the kite is flight का कोड चाहिए, तो आप इनके नंबर ऑफ लेटर काउंट कर दीजिए। काइट में दा में अक्षर हैं तीन, काइट में चार, इज में दो, फ्लाइट में छह।
तो तीन चार दो छह आपके सवाल का उत्तर है। ये सीजीएल 2022 के एग्जाम का पूछा हुआ सवाल है। पूरे सवाल का तरीका बेटा, पूरे सवाल का पैटर्न आपको बहुत बढ़िया प्रकार से आना चाहिए। सवाल देखते ही ये डिसाइड हो जाना चाहिए कि ये कॉमन कोडिंग का सवाल है या या ये नंबर ऑफ लेटर का सवाल है। दोनों प्रकार की चीजें एग्जाम में बहुत बार दी जाती हैं बेटा, सारे सवालों की कमांड आपको होनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर चार आप सबके सामने है। बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही प्यारा सा सवाल है। सवाल का नाम है बच्चों फिगर सीरीज। ऊपर दी गई जानकारी मैंने हटा दी है, सिर्फ और सिर्फ इस आकृति को फोकस करना बचे। फिगर सीरीज का ये सवाल है और फिगर सीरीज का आपको कायदे से मतलब समझ में आना चाहिए। फिगर सीरीज का अर्थ आपके दिमाग में क्लियर होना चाहिए। आपके सामने बच्चों तीन आकृतियां बनाकर दी हैं और चौथी आकृति को आपने समझना है, फोर्थ वाली आकृति को आपने समझना है। आप समझो, इसमें ये स्क्वायर ब्लैक है, इसमें व्हाइट है, इसमें ब्लैक है, व्हाइट आएगा। व्हाइट आएगा तो डी उत्तर आएगा नहीं, ए उत्तर आएगा नहीं। दो ऑप्शन तो आपके स्क्वायर को देख के आउट हो गए। सर ट्रायंगल की बात करते हैं। देखिए ट्रायंगल यहां पर फर्स्ट वाली आकृति में, यहां लास्ट वाली आकृति में, यहां बीच वाली आकृति में है। तो हम ये मान सकते हैं कि ट्रायंगल हर बार एक एक प्लेस ऊपर मूव हो रहा है, कि त्रिभुज हर बार एक एक प्लेस ऊपर जा रहा है। तो फर्स्ट पे, थर्ड पे, सेकंड पे। तो अब की बार जो यहां ये बॉक्स बनेगा बच्चों, इसमें ट्रायंगल आएगा फर्स्ट वाले पार्ट पे। ट्रायंगल अगर फर्स्ट वाले पे आएगा तो बी भी उत्तर हो नहीं सकता। सवाल का उत्तर क्या बनेगा? सी। दी गई आकृतियों के बीच का संबंध तुम्हें बनाना है। संबंध बनाने के लिए उनके बीच में रिलेशन आपको बेटा मेंटेन करना पड़ेगा। सवाल बिल्कुल भी मुश्किल नहीं होता, बस उसके बारे में बेसिक वाले इफ एंड बट आपके क्लियर होने चाहिए। अगला सवाल आपके सामने है दोस्तों। This is a question of letter series. Letter series के सवालों का कायदा, कानून, नियम, रूल भली भांति आप सब जानते होंगे। आप जानते हैं चार चार अक्षरों के आपको क्लस्टर दिए हुए हैं। क्लस्टर का मतलब होता है समूह। फर्स्ट वाले का ग्रुप अलग क्रिएट कर दो, सेकंड वाले का ग्रुप अलग क्रिएट कर दो, थर्ड वाले का अलग क्रिएट कर दो, फोर्थ वाले का अलग क्रिएट कर दो। तो ग्रुप में इन चीजों को बनाने का प्रयास करना है दोस्तों। आपने कहा फर्स्ट में दिया है तेरह, नंबरिंग को लिखना नहीं है, सिर्फ माइंड माइंड में सोचेंगे बेटा। थर्ड पर दिया नौ और यहां दिया है पांच। देखो बेटा फर्स्ट लेटर की नंबरिंग को देखूंगा, ग्यारह में से दो कम की, तेरह में से दो कम किए ग्यारह, ग्यारह में से दो कम किए नौ, नौ में से दो कम किया सात, सात का मतलब जी बनेगा दोस्तों। ये माइनस दो का पैटर्न चल रहा है ऐसे।
आपको ये पैटर्न समझ में आना चाहिए कि सवाल में कड़ी क्या चल रही है, सवाल में चीजों को जोड़ा किस प्रकार में है। बी सी डी ई, अगली बार एफ आएगा तो प्लस एक एक की सीक्वेंस चल रही है, B C D E F. आगे दोस्तों टी एस आर क्यू, ये माइनस एक का पैटर्न चल रहा है, ये माइनस एक की कड़ी सवाल में दी गई है। एन पी आर टी, बच्चों ये प्लस दो की कड़ी चल रही है, यानी चार अक्षरों की चार अलग अलग सीरीज चलती हैं, चारों अलग अलग सीरीज को आपको वेरीफाई करना आना चाहिए। अल्फाबेट की नंबरिंग आपको याद होनी चाहिए। पेपर में अल्फाबेट की नंबरिंग दिखेगी, दस सेकंड में आपको पता लग जाएगा आसपास की बात सवाल में क्या चल रही है। प्यारे बच्चों, चार में से तीन बातें सेम करना मतलब कि क्लासिफिकेशन करना, और ये जो आपके सामने सवाल है ये सेट वाला सवाल है, लेकिन है तो क्लासिफिकेशन का। किसी न किसी नियम से, कोई न कोई कानून से चार में से तीन बातें एक जैसी आएंगी। प्यारे बच्चों, चार में से तीन बातें एक जैसी आएंगी, लेकिन एक पॉइंट उस रेंज से बाहर होगा। जैसे देखो, इनमें डिफरेंस पांच का, इनमें भी डिफरेंस पांच का। प्यारे बच्चों, इनमें डिफरेंस दस का और इनमें डिफरेंस पांच का, यहां भी डिफरेंस पांच का, यहां भी डिफरेंस पांच का, यहां भी पांच का और यहां भी पांच का। तो बाकी सब में तो पांच पांच का डिफरेंस दिया गया था, बाकी सब में तो पांच पांच का डिफरेंस दिया गया था, लेकिन बी में ऐसा नहीं था। तो बी आपके सवाल का उत्तर बनेगा। B is the right answer, B is the correct answer. B आपके सवाल का उत्तर आ सकता है। बहुत इजी है। अगले सवाल की बात कर लो। सात नंबर सवाल को देख लेना बेटा। सात नंबर क्वेश्चन का आइडिया तुम्हें लग जाना चाहिए, सात नंबर सवाल का तुम्हें जजमेंट हो जाना चाहिए। बिल्कुल भी मुश्किल बात नहीं है, सिर्फ और सिर्फ चीजों को वेरीफाई करने पर ध्यान देना है। सिर्फ और सिर्फ बेटा चीजों को वेरीफाई करने पर ध्यान देना है। एक एक स्टेप, एक एक कड़ी प्रॉपर वे में आपकी बनती आनी चाहिए। जैसे जैसे आपने अभी अभी एक लेटर सीरीज का सवाल किया था, उसी प्रकार का ये दूसरा सवाल है बेटा। एक ही पेपर की बातें हो रही हैं, ये सीजीएल 2022 के पेपर चल रहे हैं और उसी का कंप्लीट सॉल्यूशन आप लोग क्लास में कर रहे हैं बेटा। फर्स्ट अक्षर को देखूं, 12, 16, 20 और 24, 24 और 4 28 बनेगा बेटा। प्लस चार चार की सीरीज चल रही है।
अट्ठाईस कैसे आया आपको पता है, L आता है बारह पे, P आता है सोलह पे, T आता है बीस पे, X आता है चौबीस पे, तो सब में चार चार जोड़ा जा रहा है। अब Z आता है छब्बीस पे, सत्ताईस पे A और अट्ठाईस पर B मान सकते हैं, अट्ठाईस पर भी आप B को लिख सकते हैं बेटा। B से शुरू होगा, हालांकि इतना देखते ही उत्तर तो बन गया, खाली B को देखते ही आंसर तो बन गया, लेकिन हम सारी बातों को चेक करेंगे। तो आइए सारी बातों को बनाकर भी देख लेते हैं। तेरह, देखो ये तेरह है, ये आठ इक्कीस है बेटा। अगर मैं इनकी नंबरिंग आपको लिखकर बताऊं, this is thirteen, this is twenty one. C को आप तीन भी कह सकते हैं, सी को आप ट्वेंटी नाइन भी कह सकते हैं, और ये है दोस्तों ग्यारह। तो अगर आप कायदे में समझो ना तो सब में देखो आठ आठ ऐड हो रहा है, जैसे तेरह और आठ इक्कीस, इक्कीस और आठ उनतीस, तीन और आठ ग्यारह, तो ग्यारह और आठ उन्नीस, सर ये प्लस आठ की सीरीज चल रही है। अल्फाबेट की नंबरिंग में आपको एक्स वाई जेड चौबीस पच्चीस छब्बीस के बाद में सत्ताईस पे ए, अट्ठाईस पे बी, उनतीस पे सी और तीस पे डी आता है, ये बात ध्यान रखनी है। आर आता है बच्चों अठारह पे, ए आता है सत्ताईस पर, या आप एक कह दो एक ही बात है। देन ये आता है बच्चों दस पे और ये आता है उन्नीस पे। तो आपने कहा सर ये तो नौ नौ जोड़ रहा है भाई, ये तो नाइन नाइन ऐड कर रहा है, अठारह और नौ सत्ताईस, सत्ताईस मतलब एक, एक और नौ दस, दस और नौ उन्नीस, तो उन्नीस और नौ अट्ठाईस बनेगा बेटा। अट्ठाईस का मतलब आप बी भी कह सकते हैं। ये बात आपको याद रहनी चाहिए कि अल्फाबेट में नंबरिंग 26 के बाद भी कहना मुश्किल नहीं है। ए को हम एक भी कह सकते हैं और 27 भी कह सकते हैं, बी को हम दो भी कह सकते हैं, 28 भी कह सकते हैं, सी को हम तीन भी कह सकते हैं, उनतीस भी कह सकते हैं, डी को हम चार भी कह सकते हैं, हम तीस भी कह सकते हैं। ऐसे बच्चों अल्फाबेट की नंबरिंग है, इस नंबरिंग का यूज करना आना चाहिए। अगला क्वेश्चन है जी आठ नंबर सवाल आप सबके सामने। ये बच्चों एक प्यारा सा सवाल है जिसका नाम है मिरर इमेज। मिरर इमेज का क्या मतलब है कि आपने इस आकृति के राइट साइड में एक दर्पण लगाया, राइट साइड में एक मिरर लगाया, तो राइट में ये आकृति कैसी रिजेंबल होगी। देखो बेटा आपको पता है कि जब भी किसी आकृति के वर्टिकल यानी लंबवत दिशा में मिरर लगाया जाता है ना, तो हमेशा लेफ्ट और राइट आकृति का चेंज होगा।
हमेशा बच्चों आकृति का दायां और बायां चेंज होगा, टॉप और बॉटम में कोई परिवर्तन नहीं होता। ए को देखेंगे तो ए की ये वाली आकृति संभव नहीं है, इसने ऑप्शन सी को आउट करवा दिया। हमेशा इन सवालों को आप ऑप्शन से ही करना बेटा। क्यू, क्यू से बेटा पी बनेगा तो ये वाला डी बनना संभव नहीं है, ये वाली आकृति बनना संभव नहीं है। खत्म बेटा, केवल स्टार्टिंग के दो अक्षरों से काम हो गया, स्टार्टिंग के दो अक्षरों से बात बन गई, तो बाकी के अक्षर आपको मैच करने की नीड नहीं थी बेटा, बाकी के अक्षरों पे किसी प्रकार का काम करने की आपको आवश्यकता नहीं थी। सवाल नंबर नौ, nine is the right correct answer बेटा। ये ये अंग्रेजी डिक्शनरी के ऑर्डर में मैनेज करना है। आपके सामने कुछ शब्द दिए गए हैं बेटा, जितने भी बच्चे सेशन पढ़ रहे हैं बेटा आप सेशन को लाइक और शेयर मस्ट कर दीजिएगा, आपके साथ के दोस्तों में इंफॉर्मेशन शेयर कर दिया करो बेटा। जहां तक के अक्षर सेम मिल रहे हैं देखो बेटा उनका तो कोई फर्क पड़ेगा नहीं, तो मैं एक बार आपके सामने जहां तक के मेरे अक्षर सेम मिलते हैं उन चीज़ों को तो हटा देता हूं ताकि आपको समझने में आसानी रहे। के I N सब में था, के I N सब में था, के I N सब में था। ये लो, अब जितनी कहानी बच्चों सब में सेम है, जितनी कहानी सब में सेम है उसका तो कोई यूज होता ही नहीं। अब आप आगे के अक्षर देखो, इसमें आ रहे जी जी जी, इसमें जी एस, तो एस वाला लास्ट में जाएगा। अब पहले जी पर बात कर लेते हैं, G L G D G L G S, तो पहले आएगा जी डी, मतलब सबसे पहले नंबर तीन वाला मैनेज करना है। देन बच्चों जी एल ई एल वाई, तो फिर एक आएगा, फिर पांच आएगा। एल के बाद में बच्चों एस लिखना है और लास्ट में चार वाला आ जाएगा। ये आपका पूरा ऑर्डर बन गया तीन एक पांच दो चार, डी आपके सवाल का उत्तर। कंप्लीट एनालिसिस करेंगे, सारी बातों को समझेंगे पेपर की, तो आप इन जानकारियों को बना पाएंगे बेटा। देखिए आपके सामने सवाल कितना प्यारा सा है। बड़े दोस्तों आसपास के नंबर हैं, जब कभी इतने आसपास के नंबर आ जाए ना, जब कभी इतने आसपास के नंबर आ जाए ना, तो ये समझ लिया करो कि इनमें कोई ना कोई डिफरेंस की बात ही हो रही है बेटा। ये कोई स्पेशल नंबर तो है नहीं, कोई वर्ग घन की बात तो हो नहीं रही, कोई ना कोई प्लस माइनस की बात हो रही है। तो अगर आपने इनका डिफरेंस देखा तो सात में से दो गए पाँच और ये सेवेंटी फाइव कम किया हुआ है।
हो सकता है कई बार सेम नंबर को ऐसे कम कर ले। आपने 621 में देखा, 11 में 6 गया 5, इकसठ में चौवन गए 7, यहां भी 75 कम किया हुआ है। तो यहां इस पॉइंट पर भी आपको 75 कम करना चाहिए। सेम डिफरेंस की बात बन रही है, एनालॉगी ए और बी का रिलेशन सी और डी का, ई और एफ का एक जैसा आना चाहिए। 13 में से 5 गए 8, 70 में 7 गए तिरसठ, 638 बच्चों डी ऑप्शन आपके सवाल का उत्तर आ गया। कायदे से आप इन चीजों को मैच कर सकते हैं। ये सवाल आने वाले आपके पेपर में आपकी बहुत हेल्प करेंगे। सब बच्चे इन सेशन को लगातार पढ़ते रहिएगा। प्यारे दोस्तों, जो प्रैक्टिस आप लोग कर रहे हैं बेटा, बिल्कुल इस प्रैक्टिस के एग्जाम की सटीक तैयारी करने के लिए Unacademy लेकर आया है आपके लिए Scholarship test 2023। ये 2023 साल का बच्चों पहला SSC के एग्जाम का एक Scholarship test है, जो जनवरी 22 को होगा दोपहर 2 बजे, यानी संडे को दोपहर 2 बजे ये टेस्ट होगा। इस टेस्ट में बच्चों आप बढ़िया स्कोर करते हैं तो Unacademy प्लेटफॉर्म पर 100% तक स्कॉलरशिप भी जीत सकते हैं। आप सभी बच्चे इस टेस्ट में मस्ट एनरोल करना। और प्यारे दोस्तों, आपके लिए हमारे प्लेटफॉर्म पर बहुत सारे नए नए बैच आ रहे हैं। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आपका टारगेट एमटीएस का एग्जाम हो, चाहे आपका टारगेट सिलेक्शन का संकल्प बैच हो, चाहे आपका टारगेट विजय पथ SSC का बैच हो, बेटा आप सारे टारगेट, सारे एग्जाम को टारगेट कर सकते हैं। हर एक एग्जाम के लिए आपको डेडिकेट बैच दिए जा रहे हैं। 12 जनवरी से बच्चों ये सीजीएल का बैच स्टार्ट हुआ है। आपके पास बच्चों प्लस प्लेटफॉर्म पर बहुत सारी टेस्ट सीरीज भी हैं, chsl के फुल लेंथ टेस्ट सीरीज भी हैं, सेक्शन वाइज टेस्ट भी हैं। आप इन टेस्ट से भी अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं दोस्तों। अगर आप Unacademy प्लेटफॉर्म पे ज्वाइन करते हैं तो आपके लिए बच्चों कंप्लीट सुविधाएं अवेलेबल हैं, मतलब लाइव क्लासेज मिलती हैं सारे सब्जेक्ट की इंडिया के टॉप एजुकेटर द्वारा। रिकॉर्डेड सेशन पढ़ सकते हैं आप, आस्क के डाउट फीचर का यूज कर सकते हैं, आपको नोट्स भी बच्चों प्रोवाइड करवाए जाते हैं और हार्ड कॉपी नोट्स बेटा, हार्ड कॉपी नोट्स यानी बुक के फॉर्मेट में आपके डोर स्टेप तक डिलीवर करवाए जाते हैं और सॉफ्ट कॉपी बेटा आपको आपकी ऐप में सेल्फ स्टडी टैब में मिल जाती है। प्यारे दोस्तों, कंपीट फीचर का बेहद रोचक इस्तेमाल है। कंपीट में बच्चों आप लाइव प्रैक्टिस कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ में, उसी आपके एग्जाम स्टैंडर्ड के लेवल के अकॉर्डिंग आपको सवाल दिए जाएंगे। और आस्क के डाउट का फीचर है। आस्क के डाउट में क्या होता है?
किसी भी सवाल में डाउट आया, आपने उसकी फोटो क्लिक करी, आज के डाउट का ऑप्शन है, फोटो सेंड करी, वीडियो सॉल्यूशन आप तक सवाल का आ जाएगा। तो ये बेहतरीन फीचर है बच्चों, इनका इस्तेमाल किया करें। ये सब चीज़ें बच्चों आपको Unacademy प्लेटफॉर्म पर अवेलेबल करवाई जाती हैं। सवाल नंबर 11, ये कोडिंग डिकोडिंग का एक बहुत ही सिंपल सा, बहुत ही बेसिक सा सवाल है। सब बच्चे फटाफट ट्राई करना जी, सबका उत्तर ठीक आना चाहिए। मैं उम्मीद करता हूं कि क्लास के सारे बच्चे इसका उत्तर दे पाएं। कितना आसान था बताइए। आसपास के अक्षर देखकर आपको चीज़ों का बेटा आइडिया लग जाता है, आसपास की चीज़ें आपके लिए आसान बन जाती हैं। सुनिए, ई ए जी ई आर, ये आपको बताया गया ए ई एच आर ई। तो आपने कहा सर बिल्कुल ए का प्लेस ई का प्लेस चेंज कर दिया, आर ई का प्लेस चेंज कर दिया और बीच वाले में एक जोड़ दिया। ऐसे बच्चों आसपास के अक्षर ही बनाएगा, जैसे girls G I R L S. तो कोडिंग देखो कितनी सिंपल की गई है, आई जी एस एस एल, इसका मतलब वही है, जी और आई की जगह बदली, एल और एस की जगह बदली, आर और एस की जगह बदली, प्लस एक बन जाएगा। सेम टाइप में आपको इश्यू का कोड पूछा है, सेम काम करना बच्चे, S I T E U. आपने कहा जी ऐसा करने का क्या कारण रहेगा, तो वही लॉजिक है, I S T में प्लस वन है और यू ई का पैटर्न है दोस्तों। कुल मिलाकर सारी कहानी में S I T E U C option answer बन जाएगा। एक एक बात को मैच करना आसान है, बस जानकारी आपको समझ में आनी चाहिए। ये बहुत ही बेहतरीन सवाल है, पेपर का पूछा हुआ सवाल है, सीजीएल 2022 का सवाल है बच्चों।
दिए गए दो चिन्हों को आपस में बदलने पर निम्नलिखित में से कौन सा समीकरण सही नहीं होगा? बेटा नॉट वर्ड को ध्यान से देखना है। अक्सर बच्चे यही गलती करके आए पेपर में, उन्होंने नॉट वर्ड को नहीं देखा, उन्हें लगा कि सिंबल चेंज करने पर कौन सी इक्वेशन सही बन जाएगी, तो सही चीजें चेक करने में उन्होंने सेकंड लगाया, लेकिन बेटा आपको नॉट वर्ड दिया था, नॉट पर फोकस करना जरूरी है। देखिए माइनस और मल्टीप्लाई को चेंज करता तो फर्स्ट वाले में यह बनता पांच गुणा छह माइनस तीन प्लस सोलह भाग चार, तीस, तीस में से तीन गए सत्ताईस, सत्ताईस और चार इकतीस है। बेटा इससे तो ठीक बन रहा है, इससे तो ठीक बन रहा है, मेरे को ठीक नहीं बनाना, मेरे को गलत बनाना है बच्चे। आप कहेंगे सर इसमें बनेगा ग्यारह प्लस छह माइनस तीन गुणा आठ भाग दो, देखो ये बनेगा ग्यारह और छह सत्रह माइनस बारह, सत्रह में से बारह गए पांच भी बन रहा है, उत्तर ये भी नहीं है। हमें नॉट वर्ड देखना है बच्चे, नॉट, नॉट को फोकस करना जरूरी था। अगर मैं थर्ड वाले ऑप्शन पे जाऊंगा, सात माइनस आठ प्लस चार भाग दो, चार भाग दो और गुणा में छह, हमने क्या करा, माइनस के स्थान पर मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई से माइनस करा है और कोई अलग काम नहीं करना बच्चे। तो आप कहेंगे सर ये तो बन जाएगा दो, दो छिक्का बारह, बारह में से एक गया ग्यारह। सर ये बात भी वेरीफाई हो रही है, सर ये बात भी वेरीफाई हो रही है, सात माइनस आठ प्लस बारह, तो ये भी बन रहा है, ये भी नहीं चाहिए। जब तीन जगह पे आपकी बातें नहीं बन रही तो सवाल का उत्तर क्या बन जाएगा, डी। कैलकुलेशन भी इतनी छोटी सी है कि आप चीजों को मेंटली कर सकते हैं बेटा, बहुत टाइम टेकिंग सवाल नहीं है। देखो सात माइनस दो प्लस सत्ताईस भाग नौ गुणा में हो गया चार, तो इससे क्या बनेगा, सात माइनस दो प्लस तीन चौका बारह, उन्नीस में से दो गए सत्रह, यहाँ पे अठारह लिखा हुआ है बेटा, तो डी वाले ऑप्शन की बात करेक्ट नहीं बन रही। हमें पूछा गया था नॉट करेक्ट, नॉट करेक्ट के मामले पे उत्तर सवाल का क्या बन गया, डी। हर एक बात को ऐसे आपको चेक करना आना चाहिए, हर एक बात का कायदा आपके लिए क्लियर होना चाहिए। अगला क्वेश्चन, एक पेपर को बेटा फोल्ड किया गया और कट किया गया। ये दुनिया का सबसे आसान टॉपिक होने के बावजूद भी कई बच्चे इस सवाल में गलती करते हैं। बताना चाहूंगा इस टॉपिक में कुछ और नहीं है। अगर आप लोग मिरर और वाटर इमेज पढ़े हैं, अगर आप लोगों को मिरर और वाटर इमेज के बारे में जानकारी है आप इन सवालों को ठीक प्रकार से सॉल्व कर सकते हैं। प्यारे बच्चों, पहले आपने ये कागज लेफ्ट में फोल्ड किया, फिर ये कागज नीचे फोल्ड किया, लेफ्ट में फोल्ड किया और नीचे फोल्ड किया, और तब आपसे पूछा कि बताओ क्या बनना चाहिए। तो जैसे जैसे फोल्ड किया ऐसे ओपन कर दीजिए। जब ये पार्ट ऊपर खुलेगा तो ऊपर इसकी वाटर इमेज बनेगी। देखिए वाटर इमेज कैसे बनेगी, तो ये एरो था, ये ऊपर की साइड में जाएगा और डायरेक्शन सेम रहेगी। आप एक एक ऑप्शन मिलाओ। यहाँ पे ये एरो लेफ्ट में था तो राइट में कैसे जा सकता है, ये एरो तो सेम रहना चाहिए। अच्छा, यहाँ पे ये एरो लेफ्ट में था तो ये एरो राइट में कैसे जा सकता है, अरे लेफ्ट का एरो तो लेफ्ट में रहेगा। हाँ, इसमें भी लेफ्ट में है, इसमें भी लेफ्ट में है, अब कोई दो राय नहीं है। अब इन दोनों में कंपेयर करने के लिए क्या करेंगे, तो आप समझना बच्चे, जब ये एरो आगे राइट में खुलेगा तो डायरेक्शन एरो की बदल जाएगी, तो सी उत्तर नहीं होगा, उत्तर क्या बनेगा, डी। पेन उठाना नहीं है बच्चों सवाल में, आपको पेन उठाना नहीं है, आपको चीजें बनानी है ऑप्शन से। ऑप्शन आपके लिए जितने कंफर्टेबल है बच्चे, ऑप्शन से चीजों को आउट कर दीजिए, सवाल आपके लिए इजी बन जाएगा। और करना भी क्या है बताइए। हैन कूप, बेटा coop is a place where hen lives, जहां मुर्गियां रहती हैं, मुर्गियां जो रहती हैं वो जो जगह बनाई जाती है उसका नाम होता है कूप। तो ये मुर्गी है और मुर्गी के रहने की जगह है बच्चों। हॉर्स के रहने की जगह फील्ड नहीं है, हॉर्स रहता है बच्चों स्टेबल में, अस्तबल में। घोड़े के रखने की जगह होती है उसे बोलते हैं अस्तबल, स्टेबल। तो फील्ड नहीं बनेगा। हाँ, मधुमक्खी हाइव में रहती है, हाइव का मतलब होता है छत्ता। मधुमक्खी का जो घर है ना, छत्ता बेटा, ये मधुमक्खी छत्ते में रहती है, तो ये इसका उत्तर बनेगा। एलिफेंट पत्तियों में नहीं रहता, काउ घास नहीं बेटा, बाकी कोई ऑप्शन नहीं बन पाएगा। कोई भी आपको एनिमल और उनका लिविंग प्लेस दिया है तो लिविंग प्लेस में बी और हाइव बनना चाहिए। मधुमक्खियां छत्ते में रहती हैं, आसान बात है बेटा। पंद्रह नंबर सवाल आप सबके सामने पेपर का, और ये फिगर सीरीज का सवाल है जी। ध्यान से आकृति को देखना, मैंने पूरी आकृति को बढ़िया प्रकार से जूम कर दिया है ताकि आप सवालों की मूवमेंट को समझ पाएं, ताकि आप सवालों की मूवमेंट को समझ पाएं, ताकि आपको सवालों का पूरा पूरा आइडिया हो जाए कि कैसे कैसे ये आकृति रोटेट की जा रही है। फर्स्ट वाली आकृति नीचे आ गई, जगह चेंज हो गई, ओके। फर्स्ट वाली आकृति नीचे आ गई सेम टू सेम, ठीक है। फिर ये आकृति आ गई, प्लेस चेंज, ठीक है। देखो जब भी बेटा आपको ऐसे पांच पांच आकृतियां दी जाए ना, आप इनको दो दो में ब्रेक कर लो, आप इनको दो दो में ब्रेक कर लो बेटा। दो दो में ब्रेक करने का मेरा मतलब क्या है आपको समझ में आएगा। आप यूं कहिएगा सर एक और दो का कार्यक्रम तीन और चार के कार्यक्रम के पांच और छह के कार्यक्रम के सेम चलेगा। जो कार्यक्रम एक से दो में किया है वही तीन से चार में। सुनिएगा, फर्स्ट वाली जो आकृति है, फर्स्ट वाली वो अगली बार सेम ऐसे के ऐसे एक प्लेस नीचे आ गई। फर्स्ट में जो आकृति है वो अगली बार सेम एक प्लेस नीचे आ गई, यानी इसमें जगह इनकी चेंज नहीं हुई है, इनमें जगह चेंज नहीं हुई है। तो फर्स्ट की जो आकृति है ना, फर्स्ट वाली, ये सेम टू सेम एक प्लेस नीचे आ जाएगी, यानी बीच में ये आकृति ऐसी आ जाएगी, बिना कोई लेफ्ट राइट में चेंज किए सेम जगह पर ये आकृति आ जानी चाहिए। तो आपने कहा यहां भी है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, उत्तर बनेगा या तो ए और या बनेगा डी। ओके बेटा, ये बीच वाली आकृति है, ये अगली बार देखो ऊपर हो गई और जगह चेंज हो गई। बीच वाली आकृति है, ये अगली बार ऊपर हो गई और इसकी जगह चेंज हो गई, मतलब इसका पोजीशन चेंज हो गई। तो बीच वाली आकृति है, अगली बार ये ऊपर हो जाएगी और जगह इसकी चेंज हो जाएगी। बेटा जगह चेंज हो जाएगी तो ये नहीं बन सकता, उत्तर डी बनेगा। आप थर्ड वाले को भी देख लो, ये आकृति है, ये अगली बार देखो यहां पर सेम आ रही है, बस डायरेक्शन चेंज हो गई। ये आकृति थी, देखो अगली बार सेम आ रही है, डायरेक्शन चेंज है। ये आकृति है, अगली बार सेम आएगी पर डायरेक्शन चेंज बनेगी। इसको देखकर भी आप अपने सवाल का उत्तर डी कंफर्म कर सकते हो। आकृतियों के स्टेप किस प्रकार बनाए जाते हैं, उनका रोटेशन क्या चल रहा है, उनको देखकर सवाल डिसाइड करना है। सवाल बड़ा ही मुश्किल दोस्तों। चलिए इसमें बताइएगा पी आर का पिता कौन कह रहा है? पी आर का पिता कौन कह रहा है बच्चों? P is the father of R. ये सीजीएल 2022 का वो सवाल है जो लगभग लगभग प्रत्येक शिफ्ट में गलत ही आया था। ये बच्चों वो सवाल है जो लगभग सारी शिफ्ट में गलती दिया गया। आसान बहुत है। ए गुणा बी का मतलब है ए बी का पिता, ए माइनस बी का मतलब है ए बी की मां, ए डिवाइड बाई बी का मतलब है ए बी का भाई। ए पी आर का पिता कौन बताएगा? सुनो, डिवाइड का मतलब होता है भाई, मल्टीप्लाई का मतलब होता है मां। तो फर्स्ट वाले में तो पी मामा हो रहा है मामा, क्योंकि मम्मी का भाई है ना। देखो मल्टीप्लाई का, सॉरी पिता का भाई हो रहा है चाचा, आर के पिता हो गए क्यों?
और क्यू का भाई हो गया पी। इसमें तो पी आर के अंकल बन रहे हैं, उत्तर बन नहीं पाएगा। सेकंड वाले में डिवाइड का मतलब भाई, भाई के पापा, बच्चों भाई के पापा पापा ही होते हैं। बी ऑप्शन में आर का भाई है क्यू और इसके पापा हैं पी, एकदम सही बात। थर्ड वाले में मम्मी, मम्मी के पिता नाना होते हैं, ये पिता नहीं बन पाएगा। देखो लास्ट में पी गुणा आर दिया है, तो पी गुणा आर का साफ साफ मतलब यही है पी आर के पापा हैं, उत्तर ये भी ठीक है बच्चों। तो एक ही सवाल में उत्तर बी और डी दोनों करेक्ट है। जी भर के बच्चों ने क्लेम किया था। ये ब्लड रिलेशन में कोडेड का सवाल है, लगभग लगभग हर शिफ्ट में गलत ही दिया, पता नहीं SSC वालों को सवाल बनाना नहीं आया कि क्या समस्या हो गई, भयंकर रूप से गलत सवाल दिया था बच्चों। कर दीजिए ट्राई। अच्छा, इससे आसान तो क्या बनाओगे यार, हैं, इससे इजी तो क्या बनाओगे आप। सेट वाला सवाल बच्चों आपको लगभग डेली हर शिफ्ट में मिलता होगा। डेली जो शिफ्ट ट्राई करते हैं, हर शिफ्ट हम सॉल्व करते हैं, ये सेट वाला सवाल लगभग लगभग रोज मिलता है और ये है इतना ही आसान। तीन और दो से पैंतीस कैसे बनाएं? तीन और दो के मद्देनजर काफी बड़ी संख्या है तो इनका मल्टीप्लाई करके तो बन नहीं पाएगा। वर्ग घन करके देखते हैं, तीन का क्यूब करा मैंने सत्ताईस, दो का क्यूब करा मैंने आठ। जी हाँ, सत्ताईस और आठ का जोड़ थर्टी फाइव है। ये बात तिकड़म बैठ गई, काम हो गया। सेकंड वाले पर देखते हैं, यहां भी काम कर रहा है क्या? एक चार पैंसठ, जी हाँ, शत प्रतिशत बात काम कर रही है। एक का क्यूब चार का क्यूब, तो एक और चौंसठ को ऐड कर दिया तो बन गया पैंसठ। ये भी आसान है। आखिरी वाले को समझते हैं। ऑप्शन देखो, पहला सात दो तीन सौ इक्यावन, सात का क्यूब है तीन सौ तैयालीस, दो का क्यूब है आठ, इनका जोड़ आ गया तीन सौ इक्यावन। सवाल की बात बननी चाहिए ए में, A is the correct answer, A is the right answer. कायदे में ए आपके सवाल का उत्तर बनना चाहिए, खत्म बात। बच्चों 18 नंबर सवाल है सिलोलिज्म। 18 नंबर बच्चों सवाल है सिलोलिज्म का। सिलोलिज्म का इससे ज्यादा सिंपल सवाल क्या बनेगा? अरे सिलोलिज्म की बात आपको समझनी है बच्चों। एक एक सवाल का पैटर्न, एक एक सवाल का पैटर्न आपके लिए 100% रूप से क्लियर होना चाहिए।
All A R R all R R C, आपको सिर्फ और सिर्फ इस चीज के डायग्राम बनाने हैं। दस बजे वाली क्लास में ये बात मैंने आपको आज ही पढ़ाई थी। All A R R all R R C, सारे आर सी हैं, खत्म। कंक्लूजन की बात करते हैं। ऑल ए आर सी, जी हाँ सही है। सम आर आर ए, ये बात भी सही है। No C is a R, ये बात गलत है बच्चे। तो कुल मिलाकर कंक्लूजन में आएगा फर्स्ट एंड सेकंड फॉलो करता है डी। कंक्लूजन फर्स्ट और सेकंड फॉलो करता है, रिलेशन ए और आर सी का बनेगा। मैं नो सी इज आर नहीं कह सकता, डी वाला ऑप्शन आपका उत्तर आएगा करेक्ट। नाइफ, छुरी, छुरी जो होती है बेटा वो काटने के काम आती है, छुरी कट करने के काम आती है, काटने के काम आती है। तो करछुल जो बोलते हैं ना, करछी, लेडल, ये किसके काम आता है बच्चों? तो ये आपको सर्व करने के काम आता है। सर्व करना मतलब जैसे आप बर्तन में सब्जी है तो आपने उस करछुल से कटोरी में, प्लेट में सर्व की, तो सर्विंग करने का ये आपके सामने बर्तन है। लेडल का मतलब होता है करछुल, करछी बोलते हैं अपनी आम भाषा में। तो अलग अलग क्षेत्र में अलग अलग भाषाएं कह सकते हैं। हिंदी में इसका नाम होता है जी करछुल, इंग्लिश में लेडल। काम आएगा सर्व करने के, कॉमन सेंस का सवाल था। बीसवां सवाल बच्चों अगेन आपको बोर्डमास का दे दिया। बोर्डमास का मतलब शायद आप सब बच्चे समझ गए होंगे। बोर्डमास का बच्चों मतलब होता है मैथमेटिकल ऑपरेशन। आपके सामने एक इक्वेशन दी गई है पच्चीस पांच दस दो तेरह, इक्वल टू का साइन तो कंफर्म है, इक्वल टू का साइन तो बच्चे कंफर्म हो गया, सवाल के अकॉर्डिंग पक्का कंफर्म हो गया। हर ऑप्शन में इक्वल टू दिया है आपको लास्ट में, तो यहां इक्वल टू लगेगा, यानी रिजल्ट तेरह बनना चाहिए। कुछ काटा पीटी मचाओ, कुछ बात ऐसी कर दो रिजल्ट तेरह बन जाए। तेरह रिजल्ट को साबित करना है। ए ऑप्शन पे जाऊंगा, देखो पांच अगर डिवाइड करूंगा, पांच दाया पचास, पचास में से दो गए तेरह थोड़ी बनेगा। ये पांच, पांच में से दस घटाओगे बेटा, पांच में से दस घटाओगे बात बन नहीं पाएगी। सी ऑप्शन में पच्चीस पांचा एक सौ पच्चीस बन नहीं पाएगा, डी आंसर बन जाएगा। कैलकुलेशन जितनी हो पाए मेंटली करने का प्रयास कीजिए। पच्चीस में पांच का भाग दीजिए, प्लस में दस कीजिए, माइनस में दो कीजिए। पांच और दस पंद्रह, पंद्रह में से दो घटाओगे तेरह, thirteen will be correct answer, thirteen will be right answer. तेरह आपके सवाल का उत्तर बनना चाहिए, एकदम कायदे की बात है बच्चों। आगे बढ़ते हैं।
सवाल नंबर 21, सिलोलिज्म का एक और क्वेश्चन। हमारा जो रीजनिंग का बच्चों Unacademy पर फाउंडेशन कोर्स चल रहा है, उस 10 बजे वाले बैच में आज आपको मैंने सिलोलिज्म टॉपिक पूरा करवाया है। अभी कल कल की एक क्लास और बाकी है, तो जिन बच्चों को सिलोलिज्म का पूरा बेसिक से पार्ट समझना है वो कल की उस क्लास को आवश्यक रूप से ज्वाइन कर सकते हैं। कीजिएगा ट्राई। 21 नंबर सवाल है आप सबके सामने, क्या उत्तर बनना चाहिए? आसान है काफी। All tomatoes are peas, all tomatoes are peas, some peas are potato, ये पीस मटर हैं, कुछ पीस पोटैटो हैं, आलू हैं, और सारे पोटैटो फ्रूट हैं, ये सारे फ्रूट हैं। रिलेशन देखा है आपने, समझा कि सारे सारे टोमेटो पीस हैं, सारे टोमेटो मटर हैं, कुछ मटर पोटैटो हैं, सारे पोटैटो फ्रूट हैं। डायग्राम ये बनेगा। पहला, some tomato और पोटैटो, टोमेटो और पोटैटो का रिलेशन बन भी सकता है, नहीं भी, पक्का नहीं है। Then we are going with partially. Some fruit are potato, fruit potato बेटा डेफिनेटली बनेगा, सही बात है। पीस फ्रूट भी डेफिनेटली कटेगा। तो कंक्लूजन 2 और 3 फॉलो करते हैं, उत्तर बनेगा सी। पहला कंक्लूजन तो बन नहीं पाएगा, लेकिन सेकंड और थर्ड वाली बात बनेगी। ये बातें एकदम करेक्ट है, ये बातें एकदम सही हैं, इनमें कोई कंफ्यूजन हो नहीं सकता। बेटा अगली बात, ए एट द रेट बी का मतलब है ए बी का पति है, ए एंड बी का मतलब है ए बी का पिता है, हैश का मतलब है बी ए का बेटा है। गौर कीजिएगा, एक जानकारी आपको अपोजिट में दी गई है, बी ए का बेटा है, तो आपको इस इक्वेशन को सॉर्ट आउट करना है। इसको K hash L and M at the rate N hash P, इस जानकारी को बनाने का प्रयास करना। एन हैश पी का मतलब पी एन का बेटा है। बच्चों जो पी है ना, पी ये एन का बेटा है, पी एन का बेटा है। M at the rate N, इसका मतलब एम एन का पति है, इसका मतलब है एम एन का पति है। L and M, L and M, तो एंड का मतलब सवाल में दिया गया पिता है, एल एम का भी पिता है। यहां से ये लाइन हटा रहा हूं मैं ताकि आपको दिक्कत नहीं आए। एल एम का पिता है दोस्तों, के हैश एल का मतलब है एल के का बेटा है, एल के का बेटा है, एल के का बेटा है। ये लो जी, जानकारी जो आपको सवाल में दी गई वो ये दी गई। और मैंने पूछा पी के से किस प्रकार संबंधित है, तो के के बेटे का बेटा का बेटा। पी का संबंध के से क्या बनेगा? सन्स सन्स सन, बेटे के बेटे का बेटा। अरे ये ग्रेट ग्रैंडसन भी कह सकते हैं इसको। इतना कंफ्यूज होने की बजाय डायरेक्ट इन्होंने ग्रेट ग्रैंडसन बोल दिया होता तो भी मैं इसको आंसर मान लेता, पर एग्जामिनर ने देसी काम करा, उसे सीधा लिख दिया कि बेटे के बेटे का बेटा, तो बेटे के बेटे का बेटा, यही आपका आंसर था। सिंपल। डायग्राम को ध्यानपूर्वक बनाइए। मैंने सवाल शुरू करने से पहले ही आपको बता दिया कि नॉट वर्ड पे अटेंशन रखना, पेपर में ये गलती दोस्तों आगे से होनी नहीं चाहिए। जब भी कभी ऐसा सवाल आए तो जानकारी को ऊपर देखते समय अगर नॉट वर्ड दिया हो तो उस पर खास ध्यान देना पड़ेगा। सारी दुनिया के काम छोड़ लेना, लेकिन नॉट वर्ड पर तुम्हें अटेंशन, नॉट वर्ड पर तुम्हें ध्यान देना पड़ेगा। बिना ध्यान दिए बात बन नहीं पाएगी। तो कौन सी इक्वेशन सही नहीं बनेगी ये तुम्हें बताना है बच्चों। माइनस और डिवाइड को चेंज करना है, मतलब इस वाले पॉइंट पर डिवाइड और इस वाले पॉइंट पर माइनस, तो ये बन जाएगा दो, हाँ दो, चालीस, पैंतालीस। ए में नहीं बन रहा बच्चों, ए में ही बात नहीं बन रही। अरे देखो ना, ट्वेंटी इंटू एट, यहां डिवाइड हो गया, यहां माइनस हो गया, प्लस सात हो गया। मैंने रैंडमली चेक किया था और वास्तव में बात बन गई। पहले मैंने माइनस और डिवीजन की जगह बदलनी है सवाल के हिसाब से। अब बोर्डमास का नियम तो लगना ही लगना है सर, कहा तो कहीं नहीं है, कहा नहीं जाता, ये अंडरस्टूड है। बीस गुणा आठ में चार का भाग दोगे दो, माइनस दो प्लस सात, चालीस, और ये पांच बनेगा पैंतालीस। सवाल कह रहे जी पचास, नहीं नहीं बेटा, ये वाली इक्वेशन करेक्ट नहीं बन सकती। क्या बाकी की इक्वेशन करेक्ट बनेगी? हाँ बनी पड़ेगी, उनमें सोचने की नीड नहीं है। हमने तो केवल एक ऑप्शन चेक करा, वो इक्वेशन करेक्ट नहीं बनी तो उसी को अपना आंसर मान लिया, कायदे की बात। फर्स्ट रो, सेकंड रो और थर्ड रो।
एक जैसा रिलेशन आपको बनाना है, एक जैसा रिलेशन आपको बनाना है। फर्स्ट वाले में तो 18 और 9 27 करने का मन कर गया था, लेकिन ऐसा बन नहीं रहा। छत्तीस पांजा एक सौ अस्सी, हाँ ये बन सकता। देखो बेटा कि आपको ना कोई रिलेशन एक जैसा बनाना है बेटा, आपको एक जैसा रिलेशन बनाना है। एक जैसे का मतलब क्या है कि इसमें तो 18 और 9 27 का मन कर गया, लेकिन सेकंड वाले में काम नहीं कर रहा। तो सेकंड वाले में 40 से क्या बनाऊं, मेरे मन में एक बात क्लिक करी कि दोस्तों अगर मैं 36 का 5 गुना कर लूं 180 और 180 में 40 घटा दूं, 140 बन सकता है। सुनो, 180 में 40 घटा दूं 140 बन जाएगा ना। अब मैं सोचूंगा सेम बात डिट्टो फर्स्ट में काम कर रही है क्या, तो 9 गुणा 5 45, 45 माइनस 18, देखो ये 27 भी बन रहा है। 45 में से 18 घटाओगे ये 27 बन रहा है। तो बच्चों 13 का 5 गुना करना पैंसठ, पैंसठ में से 40 घटाइएगा, पैंसठ में से 40 घटाइएगा बरखुरदार, तो 25 आपके सवाल का उत्तर बन जाएगा। हंसते खेलते आप इस कहानी को लॉक कर सकते हैं। ये बहुत प्यारा सवाल है, इस प्रकार के सवालों में आपसे गलतियां होनी नहीं चाहिए। बच्चों पेपर का 25वां सवाल, इस पेपर का ये आखिरी सवाल है और सवाल को देखते ही तुम्हें आइडिया पड़ रहा होगा कि क्या कहानी चल रही है, सवाल में क्या पैटर्न चल रहा है। तुरंत इन बातों को शायद आप लोग ऑब्जर्व कर पाओ, ऐसी मैं उम्मीद करता हूं। आपने समझा कि 29 और 4 33, ये मल्टीप्लाई तो कुछ लगता नहीं है, 3 गुणा करूंगा तो 39 बात बनेगी नहीं। डिफरेंस देख लो 256 का है। ओ हाँ, ओ हाँ, ठीक है। 4 का 4 गुणा करेंगे 16, 16 का 4 गुणा करेंगे 64, 64 का 4 गुणा 256। आप ये भी कह सकते हो 4 की पावर 1 है, ये 4 की पावर 2 है, ये 4 की पावर 3 है और ये 4 की पावर 4 है। ऐसा कहना भी आपके लिए संभव है, ये बात भी बच्चों एकदम जायज़ है। तो कुल मिलाकर तरीके में 49 आपके सवाल का उत्तर बन गया और ये प्यारे बच्चों हमारा आज का पेपर कंप्लीट हुआ। कल एक और पढ़ेंगे बेहतरीन पेपर, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत।